जनपद गोंडा के थाना धानेपुर क्षेत्र के अंतर्गत रिटायर्ड फौजी के घर मनबड़ दबंगों ने घर पर बोला धावा। पूर्व सैनिक ने पूछा तो दबंगों ने दी भद्दी भद्दी गालियाँ और जान से मारने की दी धमकी। थाना धानेपुर में शिकायत करने पर भी नहीं हुई कोई सुनवाई। पूर्व सैनिक ने लगाया आरोप। पूर्व सैनिक ने दबंगों से परेशान होकर एसपी से लगाई न्याय की गुहार। ब्यूरो रिपोर्ट, हामिद अली।
मैं इस वक्त पुलिस अधीक्षक कार्यालय में खड़ा हूँ। आप देख रहे हैं आज की चाल लाइव न्यूज़ एटीन गोंडा से। गोंडा में एक ऐसी घटना हुई है जो एक देश के जवान है और फौजी हैं और रिटायरमेंट है, देश की सेवा करके फिर रिटायरमेंट होके घर आ गए हैं। अभी उनके लड़के भी फौज में है, सेवा कर रहे हैं देश की, मगर एक ऐसा ये वाकया है जो थाना धानेपुर क्षेत्र के अंतर्गत गांव आता है, वहीं पे घटना घटी है। फौजी के घर। ये उनसे जानते हैं जो फौजी रिटायरमेंट हैं वो क्या कहते हैं, पुलिस अधीक्षक कार्यालय किस लिए आए हैं। हाँ दादा, अपना नाम बताइए।
मेरा नाम राम लखन त्रिपाठी है।
जी।
मैं ग्राम बिशंबरपुर का रहने वाला हूँ, थाना धानेपुर पड़ता है। और मेरे साथ जो कल बीती हुई रात में कल मेरे घर पे घटना हुई है, उसी के संदर्भ में मैं आया हूँ।
क्या सुनवाई नहीं हुई? थाना पे शिकायत गई, आपके द्वारा शिकायत की गई धानेपुर में, क्या हुआ? सुनवाई नहीं हुई, फिर आप यहाँ पे पुलिस अधीक्षक कार्यालय आना पड़ा, क्या कारण है?
112 नंबर को हमने फ़ोन किया था, एसओ धानेपुर को भी मैं सूचना दी थी और एसओ एक सौ बारह एक सौ बारह नंबर आई और मेरे से बयान भी लिया। उसके बाद में उन जो जो लोग गुंडे बदमाश चोर थे, डकैती की नीयत से आए थे हमारे घर पे, उनके यहाँ वो जा कर के हाँ लाठी छोटे छोटे डंडे थे और उसके बाद में कुछ शस्त्र मतलब तो ऐसे नहीं था, चाकू या ऐसे कुछ लिए थे हाथ में, गड़ास टाइप का, तो वो फिर निकल गए गेट से बाहर।
मतलब कुछ उनके हाथ में मतलब हथियार था या असलाह था या कुछ था? अच्छा अच्छा अच्छा।
हम खाना खाने गए थे, खाना खा करके जब मैं गेट से बाहर निकला तो फिर वो आवाज़ दिया हमने कि कौन है भाई, तो बोलते हैं कि अरे जग गया बहन चोद, कहाँ सो रहा था क्या, ऐसे गाली दिया। और उसके बाद में मैं बोला भाई रुको रुको रुको, तो आवाज़ दिया तो फिर गेट से जो छोटा वाला गेट था उसी से हमारे खोल करके निकल गए। छोटा गेट क्योंकि ढका हुआ था।
नहीं, ऐसा क्या कारण है जो आपके घर पे रात में हमला करने आए, क्या वजह रही?
वो दबंग व्यक्ति हैं और हमारे गांव में कई घटनाएं वो कर चुके हैं, जिनका इतिहास भी है उनके ऊपर थाना धानेपुर में पंजीकृत है, मुकदमा भी सीजीएम के यहाँ चल रहा है। वो कई अभद्रता और बदचलन, बदमाशी, चोरी, डकैती में उनका पेशा है।
अच्छा, कुल मिलाकर आप यही शिकायत दर्ज कराने यहाँ पुलिस अधीक्षक कार्यालय आए हैं।
जी जी जी।
पुलिस अधीक्षक के सामने पेश हुए आप नहीं?
नहीं, पुलिस अधीक्षक महोदय हम गए तो अभी साहब नहीं हैं, उनके पीआरओ साहब से हमने बताया पूरी बात और उन्होंने एप्लीकेशन ले लिया।
क्या कहना चाहेंगे पुलिस अधीक्षक को, क्या कहना चाहेंगे?
पुलिस अधीक्षक साहब को मैं यही कहना चाहूँगा कि कोई भी व्यक्ति, चाहे वो सिविल हो या फौज हो, हम तो देश की सुरक्षा किए हैं। अब ये देश की सुरक्षा करने के उपरांत यही मुझे पुरस्कृत दिया जा रहा है कि ऐसे गुंडे, मवाली और बदमाश घर में चढ़ करके किसी का हत्या कर देंगे।
मतलब आप न्याय के लिए यहाँ आए कुल मिला।
न्याय के लिए, न्याय के लिए मुझे न्याय चाहिए और न्याय की अपेक्षा करता हूँ।
ये ये फौजी हैं,
न्याय की अपेक्षा के कारण ही मैं एस एसपी साहब के पास आया हूँ कि मुझे पूर्ण रूप से न्याय मिले और अपराधियों को दंडित किया जाए।
ये इनका साफ कहना है कि हम फौज में थे, देश की रक्षा किए हैं, मगर अब हमारे ऊपर ऐसा मतलब लग रहा है कि हमारे ऊपर हमला किया जाएगा, इसीलिए पुलिस अधीक्षक कार्यालय, पुलिस अधीक्षक संतोष कुमार मिश्रा से न्याय के लिए यहाँ पे इनके चौखट पे इन्होंने अपनी दस्तक दी है। मैं गोंडा से हामिद अली, कैमरामैन तौफीक के साथ लाइव न्यूज़ 18 गोंडा।